Hello friends, स्वागत है आप सभी का मेरे channel SHIV TwinFlameJourney पर। माय लविंग ट्विन सोल्स, आप सबों को बहुत बहुत प्यार एवं आभार। जितने भी नए सोल मेरे इस चैनल पर आए हुए हैं उन सभी का स्वागत करती हूँ। आज का विषय है channel message for all twin flames. मेरे पास बहुत से लोगों का मैसेज आता है और उसमें से अधिकांश लोग सिर्फ यही कहते हैं कि हम बहुत पेन में हैं, दुख में हैं, हमारे संघर्षों का अंत नहीं हो रहा और ये जर्नी बहुत ज़्यादा तकलीफदेह है। तो आज मैं उन्हीं से कहना चाहती हूँ कि सबसे पहले ये जानने की कोशिश कीजिए कि आपकी जो समस्या है उसका कारण क्या है, उसकी जड़ क्या है। क्योंकि यदि आपने ये जान लिया तो आपको उसका समाधान भी मिल जाएगा। यदि आपकी तबीयत खराब होती है तो आप डॉक्टर के पास जाते हैं और डॉक्टर दवाइयाँ देते हैं और आप ठीक हो जाते हैं, लेकिन बार-बार आपको वही समस्या हो रही है तो फिर आप उन बातों पर ध्यान देंगे कि आखिर मैं ऐसी कौन सी चीज़ें खा रहा हूँ, ऐसा कौन सा कार्य कर रहा हूँ जिसकी वजह से ये बीमारी बार-बार मुझे हो रही है। तो ये होता है कि आप उस समस्या के कारण को, उसकी जड़ को पहचानने की कोशिश कर रहे हैं और वास्तव में यदि वो समस्या का कारण पता चल गया तो आपकी समस्या का समाधान हो जाएगा। यदि उदाहरण ले कि यदि किसी को बुखार होता है तो उसके पीछे कारण क्या है? उसका कारण है जब शरीर में पित्त उग्र हो जाता है, अनबैलेंस हो जाता है, तब बुखार होता है। और यदि उसी पित्त को शांत कर लिया जाए, कंट्रोल कर लिया जाए, तो बुखार ठीक हो जाता है। मैं हमेशा इस बात को सुनती हूँ कि लोग कहते हैं मैं इस जर्नी में संघर्ष कर रहा हूँ, मेरा दुख बढ़ता जा रहा है, मेरा तकलीफ बढ़ता जा रहा है। पर सबसे पहले इस बात को आप स्वयं सोचिए कि आप जिस दुख या तकलीफ में हैं उसका कारण आखिर है क्या। मैंने पहले भी अपने वीडियो में आपको बताया है कि ब्रह्मांड का अपना एक नियम है, उनकी एक व्यवस्था है और हर एक मनुष्य के लिए, हर एक प्राणी के लिए वो समान है, किसी के लिए भी कम या ज़्यादा नहीं है। तो यहाँ पर ब्रह्मांड का जो नियम है, आप उनमें से कौन से नियम का पालन कर रहे हैं या पालन नहीं कर रहे हैं।
क्योंकि यदि आप ब्रह्मांड के नियम का पालन कर रहे हैं, डिवाइन की व्यवस्था के अनुकूल चल रहे हैं, तो ये जर्नी आपके लिए सरल और सुलभ हो जाएगी। लेकिन यदि आप उस व्यवस्था के विपरीत गए तो ये जर्नी आपके लिए कठिन और पीड़ादायी हो जाएगी। यहाँ पर ब्रह्मांड के कुछ नियम हैं, इन्हें अपने जीवन से जोड़कर देखिए। यहाँ पर ब्रह्मांड का एक नियम है लॉ ऑफ अट्रैक्शन, यानी आकर्षण का सिद्धांत, जिसका अर्थ है जो चाहोगे वो पाओगे और जो सोचोगे वैसा ही बनते जाओगे। तो यहाँ पर लॉ ऑफ अट्रैक्शन काम कैसे करता है? इसका अर्थ है दोहराव या पुनरावृत्ति, यानी बार-बार किसी बात को कहना या सोचना। जब आप लॉ ऑफ अट्रैक्शन के नियम के अनुसार कोई भी बात, चाहे वो पॉजिटिव हो या निगेटिव हो, बार-बार आप उसे सोचते हैं या बोलते हैं, तो वो एक पुनरावृत्ति होती है, यानी बार-बार वो संदेश, वो एक वाइब्रेशन जो ब्रह्मांड में जाता है और ब्रह्मांड के नियम के अनुसार वो मल्टीप्लाई होकर आपके ही पास वापस आता है। तो जब आप निगेटिव बातें सोचते हैं या बोलते हैं तो वो मल्टीप्लाई होकर आपके पास ही आता है। उदाहरण के रूप में, यदि कोई मनुष्य यदि स्वयं के विषय में ये कहता है कि मैं बीमार हूँ, मैं ठीक नहीं हो पा रहा हूँ, मैं दुखी हूँ, मैं बेकार हूँ, मैं असफल हूँ, सारे लोग मुझसे आगे निकल गए, मैं पीछे रह गया, मैं जीवन में संघर्ष कर रहा हूँ, मैं अभागा हूँ, मैं दुखी हूँ, तो ये सारे निगेटिव बातें जो ब्रह्मांड में जाते हैं और वही मल्टीप्लाई होकर वापस आते हैं ब्रह्मांड के नियम के अनुसार, क्योंकि ब्रह्मांड हमेशा वाइब्रेशन को आपको रिटर्न करते हैं मल्टीप्लाई करके। तो जो भी आप नकारात्मक सोच रहे हैं या बोल रहे हैं वो तो वापस आपके ही पास आ रहा है और इसका परिणाम ये हो रहा है कि जितना दुख पहले आपके जीवन में था वो और ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। अब आप और भी ज़्यादा संघर्ष कर रहे हैं, और भी ज़्यादा दुखी हैं, और भी ज़्यादा असफल हैं।
तो यहाँ पर आप इस बात पर विचार कीजिए कि आपके दुख का कारण क्या है, इसका वैज्ञानिक पहलू क्या है। हम अध्यात्म में जानते हैं कि परम सत्ता, परम प्रधान ईश्वर एक एनर्जी है और एनर्जी की एक फ्रिक्वेंसी और वाइब्रेशन होती है और इस बात को वैज्ञानिक भी मानते हैं क्योंकि वो उसे एक सुपरनैचुरल पावर कहते हैं और हम उसी ईश्वर के अंश हैं, तो हम भी एक एनर्जी है, मनुष्य भी एक एनर्जी है और उसकी एक वाइब्रेशन और फ्रिक्वेंसी है। तो जब कोई मनुष्य कोई पॉजिटिव या निगेटिव बातें सोचता है या बोलता है तो उससे एक वाइब्रेशन उत्पन्न होती है और वो एक ध्वनि है और वही वाइब्रेशन यूनिवर्स में जाती है और उसके नियम के अनुसार मल्टीप्लाई होकर वापस आती है। तो यहाँ पर चाहे आपकी वाइब्रेशन पॉजिटिव हो या निगेटिव हो, वो आएगी मल्टीप्लाई होकर आपके ही पास। तो यहाँ पर वैज्ञानिक रूप से भी इन बातों को समझने की ज़रूरत है कि किस प्रकार वो परम सत्ता, ईश्वर, सुपरनैचुरल पावर काम कर रहा है और हम मनुष्य क्या उनकी इस व्यवस्था का पालन कर पा रहे हैं या नहीं। और यदि नहीं कर पा रहे हैं तो फिर जो निगेटिविटी भेजी है वही मल्टीप्लाई होकर आपके पास वापस आएगी और यदि पॉजिटिव आपने भेजा है तो वो मल्टीप्लाई होकर पॉजिटिव ही आपके पास आएगी। यहाँ पर जबकि लॉ ऑफ अट्रैक्शन में कितने ही टेक्निक हैं अपनी विश को पूरा करने का, लेकिन इसमें आप अपने ट्विन को मैनिफेस्ट नहीं कर सकते। एक सामान्य मनुष्य जो किसी नॉर्मल जर्नी में है तो वो लॉ ऑफ अट्रैक्शन का इस्तेमाल करके, उनके सिद्धांतों का पालन करके अच्छे से अच्छा सोलमेट अपने लिए मैनिफेस्ट कर सकता है। लेकिन चाहे वो इंसान spiritual journey में हो या twin flame journey में, लॉ ऑफ अट्रैक्शन के द्वारा संसार की हर एक वस्तु या सोलमेट मैनिफेस्ट किए जा सकते हैं, लेकिन यदि कोई इंसान twin flame journey में है तो अपने काउंटर पार्ट को मैनिफेस्ट नहीं कर सकता। चाहे आप हजारों टेक्निक लगा लीजिए, वो काम करेगा ही नहीं, क्योंकि यहाँ पर आपका काउंटर पार्ट पूरा का पूरा डिवाइन के हाथ में है और डिवाइन के टाइम के अनुसार ही वो आपको दिया जाता है, क्योंकि ये काम करता है शिव शक्ति पर। जब आप अपने इनर डीएम डीएफ को बैलेंस करेंगे, आप अपनी वाइब्रेशन, अपनी फ्रिक्वेंसी को लेवल में लाएंगे और तब आपके काउंटर पार्ट का वाइब्रेशन और फ्रिक्वेंसी भी उसी लेवल पर आएगा। तब डिवाइन टाइम के अनुसार आप दोनों को एक दूसरे के सामने लाकर खड़ा कर देंगे। तो यहाँ पर ये बातें निर्भर करती है कि आप अपने भीतर कैसा काम करते हैं, आपका इनर वर्क स्वयं पर काम करते हुए आपने अपने आप को कितना बदला है कि बाहर की परिस्थितियां बदल जाए, लोग बदल जाए। यदि आप ऐसा इनर वर्क करते हैं तो निश्चित ही डिवाइन टाइम के अनुसार आपका काउंटर पार्ट आपसे मिलाया जाता है। यहाँ पर बहुत से लोगों का ये भी कहना होता है कि हम इतना इनर वर्क करते हैं, मेडिटेशन करते हैं, पर उसका प्रभाव क्यों नहीं होता? क्योंकि अधिकांश ट्विंस इसलिए दुखी हैं क्योंकि उनके काउंटर पार्ट वापस नहीं आ रहे हैं। तो इसका कारण क्या है? तो यहाँ पर एक और ब्रह्मांड का नियम हम जानते हैं, वो है लॉ ऑफ कर्मा, यानी जैसा बोओगे वैसा काटोगे। यदि आप फूलों की खेती चाहते हो तो फूलों के बीज ही बोने पड़ेंगे, और यदि आपने कांटे बोए हैं तो कांटे ही मिलेंगे। इस जर्नी में कुछ डीएफ कहती हैं कि हम इतनी साधना कर रहे हैं, लेकिन हमारे काउंटर पार्ट तो थर्ड पार्टी में घूम रहे हैं, वो तो खुश हैं, उनको तो कोई असर पड़ता ही नहीं है। तो इसका कारण क्या है? इसका कारण ये है कि अभी तक आपका ध्यान उन पर ही है, और ये जो जर्नी है वो कहता है कि बाहर नहीं, भीतर की ओर देखो। तो आप अपने डीएम की ओर ना देखकर अपने भीतर झांकिए, क्योंकि काम आपको वहीं पर करना है।
आपको कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए कि आपका काउंटर पार्ट क्या कर रहा है, क्योंकि यदि बार-बार आप उनके बारे में सोचेंगे तो आपकी एनर्जी वहां लगेगी और इससे होगा ये कि आपकी एनर्जी उनको मिलती जाएगी और इस वजह से वो थर्ड पार्टी में मशगूल रहेंगे और उनको आपकी याद कभी नहीं आएगी। इसीलिए कहा जाता है कि खुद पर फोकस कीजिए, अपनी क्रिएटिविटी पर ध्यान दीजिए, अपनी जर्नी पर ध्यान दीजिए, बाहर की ओर मत देखिए। लेकिन जब तक आप, आप बाहर की ओर देखते रहेंगे, आपके भीतर का काम कभी कंप्लीट नहीं हो पाएगा। यहाँ पर होता यह है कि जब आप ये देखते हैं कि आपके काउंटर पार्ट थर्ड पार्टी में चले गए, कार्मिक के साथ चले गए, तो आपके मन में एक कटुता आ जाती है, एक कड़वाहट आ जाती है, एक क्षमाहीनता की भावना आ जाती है। आप एंगर में आ जाते हैं, आप गुस्से में आ जाते हैं, आप उन्हें माफ नहीं कर सकते और इसी वजह से आप उन पर दोष लगाते हैं, जबकि सब कुछ डिवाइन प्लान के अनुसार है। लेकिन जब आप उन पर दोष लगाते हैं तो आप एक कर्मा क्रिएट करते हैं लॉ ऑफ कर्मा के अनुसार, और तब जब आप उन पर दोष लगाते हैं तो आप पर वही बातें बहुगुणित होकर वापस आती है, क्योंकि डिवाइन के नियम के अनुसार जो भी वाइब्रेशन आप दूसरों को देंगे, चाहे पॉजिटिव या निगेटिव, वो आपके पास वापस आएंगी ही आएंगी और वो भी मल्टीप्लाई होकर। तो जब आप दूसरों पर दोष लगाते हैं तो आप पर भी दोष लगाया जाएगा। इसीलिए कहा जाता है कि दूसरों पर दोष न लगाए, क्योंकि आप एक कर्मा और क्रिएट करेंगे। इसीलिए ब्रह्मांड का नियम है जो कहता है अनकंडीशनिंग लव में कि क्षमा करो, माफ करो, मूव ऑन करो, लेकिन उन्हें माफ करके मूव ऑन करो। तो यहाँ पर आपके मन में किसी प्रकार की नाराजगी नहीं होगी और तब आप स्वयं पर भली भांति अच्छी रीति से काम कर पाएंगे। आप कहीं पर स्टक नहीं होंगे। अधिकांश लोग इसी वजह से अपनी जर्नी में स्टक हैं, वो आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, क्योंकि वो क्षमाहीनता की भावना जो उन्हें आगे बढ़ने नहीं देती। इसीलिए कहा जाता है कि यह एक डार्कनेस है अपने अंदर का और इसे क्लियर करने की जरूरत है।
तो जब आप उन्हें क्षमा कर देते हैं तो जो उन्होंने कर्मा क्रिएट किया है आपको छोड़कर, वो उन पर फलित होने लगता है, क्योंकि डिवाइन का नियम उनके ऊपर भी लागू होगा और समय आने पर उनकी थर्ड पार्टी या कार्मिक्स उनको सताने लगेंगे। और ये तब ही होगा जब आप उनसे मूव ऑन कर चुके होंगे। आपका ध्यान खुद पर होगा, उन पर नहीं। तो यहाँ पर सोचने वाली बात यह है कि एक मनुष्य जो ये कहता है कि वो दुख में है, तकलीफ में है और संघर्ष कर रहा है, उसके इस दुख और संघर्ष का कारण कौन है? वो कभी अपने काउंटर पार्ट को, तो कभी संसार को, तो कभी ईश्वर को, या फिर अपने भाग्य को दोषी ठहराता है, पर स्वयं के विषय में कभी नहीं सोचता। तो पहले अपने भीतर जाकर देखिए और उस भीतर से यही आवाज आएगी कि उसका कारण वह स्वयं है। मनुष्य अपने दुख का कारण स्वयं है, क्योंकि उन्होंने अपने दुख को स्वयं ही पकड़ रखा है। जब तक उस दुख को वो छोड़ेगा नहीं, तब तक वो सुख को अपने जीवन में नहीं पा सकता। कहाँ कहाँ पर वो ब्रह्मांड के नियम के विपरीत जा रहा है, यहाँ पर उसे देखने की जरूरत है। यदि वो लगातार निगेटिव संदेश चाहे स्वयं के लिए या दूसरों के लिए ब्रह्मांड को भेज रहा है, तो वो हमेशा दुखी और संघर्ष में ही रह जाएगा। लेकिन इसके विपरीत यदि वो दूसरों के लिए ब्लेसिंग का कारण बनता है, वो स्वयं के लिए पॉजिटिव अफर्मेशन देता है और दूसरों के लिए प्रार्थना करता है, उनकी आशीषों का कारण बनता है, तो ये उसके लिए और भी अधिक अच्छा है, बेहतर है, क्योंकि इससे उसका भाग्य और भी बेहतर बनता जाता है। क्योंकि मनुष्य के हाथ की लकीरें कभी भी भविष्य को नहीं बताती, वो सिर्फ वर्तमान को बताती है। हाथ की लकीरें आपके कर्म के अनुसार बदलती है, क्या अच्छा क्या बुरा। यदि आप दस दिन अच्छे काम करेंगे तो आपके हाथ की लकीरें भली और सुंदर हो जाएंगी, लेकिन यदि दस दिन आपने गलत काम कर लिया तो आपकी हाथ की लकीरें बुरी बन जाएंगी। तो इस प्रकार एक मनुष्य का भाग्य उसके कर्म पर निर्भर करता है और इसीलिए लॉ ऑफ कर्मा जो ये बताता है कि जो भी पॉजिटिव या निगेटिव वाइब्रेशन आप दूसरों के लिए भेजते हैं तो इससे उसका प्रभाव दोगुने रूप से आपके ऊपर ही आता है। इसीलिए कहा जाता है कि जो आपको सताए, आपको दुख दे, आपका अपमान करे, आपका अनादर करे, उसके लिए भी प्रार्थना करो, उसके लिए भलाई को ही ढूंढो, क्योंकि बुराई से आज तक दुनिया नहीं जीती जा सकी है। सिर्फ भलाई से ही, चाहे वो दुनिया हो चाहे वो इंसान का दिल हो, जीता जा सकता है। एक बात जो गौतम बुद्ध ने कही है, जैसे तुम्हारे विचार वैसा ही तुम्हारा जीवन होगा। और ये बात उन्होंने बहुत ही सत्य कही है कि जब इंसान पॉजिटिव कहता है तो पॉजिटिव ही बनता जाता है, और यदि वो निगेटिव कहता है तो निगेटिव ही बनता जाता है। उसके विचार पर निर्भर करता है उसका जीवन कि उसने अपनी बोली से, अपने विचारों से अपने जीवन को कितना बनाया है और कितना बिगाड़ा है। तो आप स्वयं पर विचार कीजिए, अपने जीवन का विश्लेषण कीजिए कि क्या आप दुख, तकलीफ, दर्द और संघर्ष को क्या अपने जीवन में बुला रहे हैं। और यदि ऐसा है तो संकल्प कीजिए कि आज इन बातों को दूर करना है। इसलिए आज से ही निगेटिव बातों को छोड़कर पॉजिटिव कहना प्रारंभ कीजिए, स्वयं के लिए भी और दूसरों के लिए भी। क्योंकि जब आप स्वयं के लिए बोलेंगे तो आप वैसे ही बनते जाएंगे और दूसरों के लिए बोलेंगे तो आप आशीष का कारण बनेंगे और ये आपके लिए एक चमत्कार होगा। और सबसे महत्वपूर्ण बात कि उस परम सत्ता का, परम पिता परमेश्वर का हमेशा आभार व्यक्त कीजिए, धन्यवाद दीजिए। अपने जीवन में जो जो आपको मिला है उस उस चीज के लिए उसका धन्यवाद कीजिए और यही धन्यवाद फिर से मल्टीप्लाई होकर आपके पास वापस आएगी और इसी वजह से आपके मन में पीस होगा, हार्मनी होगी, लव होगा और तब आप उस परम सत्ता के स्वभाव में आ जाएंगे और सारी बातें आपके लिए मिलकर भलाई ही को उत्पन्न करेंगी और आपका जीवन एक चमत्कार बन जाएगा। तो प्रियो, आज मैंने इस बात पर चर्चा की और मैंने उन्हीं बातों को बताया है जिस बात पर मैंने विश्लेषण किया कि एक मनुष्य जो बोता है वही काटता है, चाहे पॉजिटिव हो चाहे निगेटिव। इसीलिए आशावादी बनने की आवश्यकता है, निराशावादी नहीं।
क्योंकि निराशा, अंधकार सिर्फ जीवन को बिगाड़ता है, लेकिन एक आशावादी मनुष्य स्वयं के लिए भी और दूसरों के लिए भी कल्याण को लाता है। तो प्रियो, आज के लिए इतना ही। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and God bless you all. सुखी रहो, संपन्न रहो, आप सबों की जर्नी पूरी हो।